मरहूम माफिया अतीक अहमद की पत्नी शाइस्ता अंबर को प्रयागराज पुलिस ने घोषित किया भगोड़ा। गौरतलब है, उमेश पाल हत्याकांड के बाद पुलिस ने शाइस्ता को काफ़ी तलाश किया, लेकिन वो पुलिस को लगातार चकमा देती रही है। पुलिस अब 82 की कार्रवाई के बाद शाइस्ता पे इनाम बढ़ाने की भी तैयारी कर रही है। उमेश पाल हत्याकांड में पुलिस ने अतीक की पत्नी शाइस्ता को भी आरोपी बनाया है और शाइस्ता घटना के बाद से ही फरार हैं। पुलिस ने शाइस्ता पर पचास हजार का इनाम भी घोषित किया है। इसी कड़ी में आगे की कार्रवाई को बढ़ाते हुए पुलिस ने धारा बयासी के तहत डुगडुगी पीटकर मुनादी कराई। जिस घर पर यह मुनादी कराई गई, शाइस्ता उसी घर में रहती थी और उमेश पाल की हत्या के बाद सभी शूटरों ने इसी घर में पनाह भी ली थी। प्रयागराज डेवलपमेंट अथॉरिटी ने इस घटना के बाद उस घर पर बुलडोजर चलाकर उसको जमींदोज कर दिया था। माफिया अतीक अहमद की पत्नी शाइस्ता परवीन पर प्रयागराज पुलिस धारा बयासी के तहत कार्रवाई की है। इस कार्रवाई के दौरान पुलिस ने जिस मकान में शाइस्ता रहती थी, पुलिस ने उस मकान पर ढोल नगाड़ों के साथ मुनादी कराकर शाइस्ता को भगोड़ा यानी फरार घोषित किया है और शाइस्ता पर मुकदमे और इनाम की जानकारी देकर लोगों को ये भी जानकारी दी कि अतीक की पत्नी भगोड़ा घोषित है, इसलिए कोई उसको पनाह देने की जरूरत न करे। अगर कोई ऐसा करता है और वो पकड़ा जाता है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। UPnews9 के लिए प्रयागराज से विमल श्रीवास्तव की रिपोर्ट।